अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel study online 1.11। इस चैनल पर आपको फार्माकोलॉजी पढ़ाई जाती है, ड्रग के क्लिनिकल इंडिकेशंस, ड्रग के कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के कौन-कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जहाँ पे अपने ड्रग का इस्तेमाल नहीं करना होता, जो कि बहुत ज़रूरी चीज़ है। इसके साथ साथ जब आप ड्रग इस्तेमाल करते हैं कौन-कौन से Side Effects आपको हो सकते हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल पर दी जाती है, लिहाजा इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। आज की जो हमारे पास ड्रग है उसका नाम है clomid। Clomid एक बहुत फेमस ब्रांड है, 50 mg की टैबलेट्स आती हैं। इसमें जो अवेलेबल ड्रग है that is called as clomiphene citrate. Citrate उसका एक सॉल्ट है। खास करके मैं आपको बता दूं ये ड्रग ख़वातीन में इस्तेमाल की जाती है, वो ख़वातीन जिनको बांझपन होता है यानी इनफर्टिलिटी होती है किसी भी वजह से, जो कि ख़ास कर अगर कुछ ख़वातीन में एग्स की फॉर्मेशन नहीं होती है, ओव्यूलेशन नहीं हो पा रही है। Clomid क्या करती है, Clomid ओव्यूलेशन को इंड्यूस करती है, यानी क्लोमिफीन जो है वो फीमेल में एग्स की प्रोडक्शन को इंड्यूस करती है, एग्स को रिलीज़ करवा देती है फ्रॉम the ovaries, और फिर ज़्यादा चांस होता है उस फीमेल के pregnant होने का। कुछ ऐसी कंडीशंस जहाँ पे आपने इस ड्रग का इस्तेमाल नहीं करना या रोक देना है, वो ये है कि अगर तो आपको क्लोमिफीन से कोई एलर्जी हो जाती है, आप फ़ौरन इस ड्रग को रोक दीजिए। इसके अलावा कभी भी आपको पहले कोई डिजीज़ हुई है, कोई सिस्ट है, तो आप इस ड्रग का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे। कोई अनयूजुअल मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग हुई है because of the drug, आप स्टॉप कर देते हैं। अगर किसी को कोई कैंसर है जो कि हार्मोन्स उसमें इन्वॉल्व हैं, तब भी आप ये ड्रग इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर तो आप pregnant हैं तो आप तब भी इस ड्रग का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अच्छा, कुछ प्रिकॉशंस भी हैं। कहते हैं can I take Clomid tablet during pregnancy, यानी आपको pregnancy है तो क्या आप Clomid ये ले सकती हैं? तो आप पहले ये देख लीजिए कि आप pregnant ना हो। You should not take the Clomid during pregnancy, आप कभी नहीं लेते। अगर आपने Clomid स्टार्ट करनी है तो पहले कंफर्म कर लीजिए कि आपकी प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव है, तभी आप इस ड्रग का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपने यूज़ करना है तो आप as directed by your doctor आप ले सकते हैं, ख़ुद से स्टार्ट नहीं करनी। और आप बहुत सारा पानी पीजिए इसके साथ जब आप ड्रग ले रहे हों, और अगर आपको मेडिसिन का कोई इफेक्ट नहीं आ रहा तो फिर मेडिकल एडवाइस लीजिए। ऐसा नहीं है कि आप टैबलेट्स को ज़्यादा कर दें, dose बढ़ा दें, ऐसा कुछ नहीं करना। और कुछ और इंटरेक्शंस विद मेडिसिन आ सकती है, तो आप क्या करेंगे कि Clomid को जब भी आप यूज़ कर रहे हैं तो आप दूसरी मेडिसिन्स के साथ इसका जो है कम्बिनेशन ना रखें। कुछ Side Effects आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ब्लॉटिंग होना यानी पेट में गुड़गुड़ सी होती है, एब्डोमिनल पेन हो सकता है, नोजिया वॉमिटिंग हो सकती है, ब्रेस्ट डिस्कम्फर्ट हो सकता है, दर्द वगैरह, स्पॉटिंग हो सकती है, हॉट फ्लशेस यानी गर्मी बहुत ज़्यादा लग सकती है आपको। सो, ये डिफरेंट Side Effects हो सकते हैं। और ऑल दो Clomid बहुत ज़्यादा यूज़फुल है in order to get pregnant, pregnancy में बहुत एफिशिएंट ड्रग है, तो ख़ास करके बांझपन में ख़वातीन इसका इस्तेमाल करती हैं, लेकिन प्रॉपर मेडिकल एडवाइस लेकर, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके, अपने गायनाकोलॉजिस्ट से कंसल्ट करके। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है regarding the information of this drug, आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर पूछिए, हम जल्द अज़ जल्द आप उसका आपको उसका जवाब देंगे। और इसके साथ साथ हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखें। शुक्रिया।